Hello everyone, you are welcome to Mining Knowledge YouTube channel. आज का टॉपिक है career and job opportunities in mining. Mining engineering को जो चूज़ करना चाहता है और ऑलरेडी चूज़ कर चुके हैं, उसके लिए क्या क्या करियर और जॉब अपॉर्चुनिटीज़ है, इसके बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। माइनिंग इंजीनियर का क्या है, माइनिंग इंजीनियर क्या करता है? Mining engineering is a branch of engineering that use principle of science and technology in the process of extracting minerals and other resource from the earth. यानी अर्थ सरफेस से और अंडरग्राउंड से मिनरल रिसोर्स को एक्सट्रैक्ट करने का जो टेक्नोलॉजी है इसका और डिफरेंट साइंस साइंटिफिक प्रिंसिपल्स को जो यूज करते हैं वो है माइनिंग इंजीनियरिंग, और ये काम जो करता है वो है माइनिंग इंजीनियर। इसमें क्या क्या कोर्स है, माइनिंग इंजीनियरिंग का क्या क्या कोर्स रहता है? अंडर ग्रेजुएट लेवल और यूजी लेवल में दो टाइप का कोर्स रहता है, बैचलर बैचलर डिग्री यानी कि बीई और BTech degree, diploma degree, diploma in mining engineering. तो किस क्या क्या अपॉर्चुनिटीज वर्क वर्क्स क्या क्या करना पड़ता है? माइनिंग इंजीनियर कभी कभी ट्रेन करने के बाद या फ्रेश फ्रेश माइनिंग इंजीनियर जब कहीं ज्वाइन करता है तो कहाँ कहाँ पोस्टिंग और क्या क्या काम कर सकता है वहाँ पे जाके surveying, exploration, planning, cost estimation, extracting and processing of minerals, metals, natural resource from the earth, ये सब काम कहीं अगर होता है, कोई फैक्ट्री हो या कहीं ऑर्गेनाइजेशन हो, कोई इंडस्ट्री हो, ये सब इंडस्ट्री में काम करने का मौका मिलता है। कहीं waste material management, environmental protection and rehabilitation, project management, ये सब जगह में भी माइनिंग इंजीनियर को काम करने का बहुत अच्छा मौका मिलता है और Scope है काम करने का। चलिए देख लेते हैं माइनिंग इंजीनियर होने के लिए क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या क्या रहता है। अगर किसी को माइनिंग इंजीनियरिंग डिग्री करना है तो उसके लिए क्या क्या क्राइटेरिया है। आधा अलग जैसा अलग इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के जैसा क्राइटेरिया है, इसका भी सेम है। टेन प्लस टू एग्ज़ाम के बाद टेन प्लस टू एग्ज़ाम में मिनिमम परसेंटेज ऑफ मार्क्स रहना चाहिए फिफ्टी परसेंट, और साइंस जो बैकग्राउंड जिसका रहता है यानी कि physics, chemistry, math, PCM subject होना चाहिए। और ट्वेल्थ पास करने के बाद उसका एक एंट्री एग्ज़ाम देना पड़ता है, एंट्रेंस एग्ज़ाम देना पड़ता है। वो हो सकता है कोई भी स्टेट जॉइंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन और आई I T J E, इसका थ्रू एंट्रेंस एग्ज़ाम देने के बाद डिफरेंट कॉलेजेस हो सकता है आईआईटी और स्टेट लेवल कई स्टेट लेवल यूनिवर्सिटी और कॉलेज जहाँ पे माइनिंग डिग्री पढ़ाया जाता है तो वो सब कॉलेज में एडमिशन ले सकता है और पास आउट करने के बाद इसका जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बहुत अच्छा है इजीली प्लेसमेंट हो जाता है। अगर किसी को डिप्लोमा करना है mining engineering के ऊपर तो उसका मिनिमम जो क्राइटेरिया है मिनिमम टेंथ स्टैंडर्ड पास करना है और टेंथ स्टैंडर्ड पास करने के बाद उसको भी एक एंट्रेंस एग्ज़ाम देना पड़ता है आइदर जेक्सपो और वोकलेट। जेक्सपो और वोकलेट एग्ज़ाम द्वारा जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है उसके बाद एक रैंकिंग आता है। रैंकिंग का हिसाब से टॉप diploma engineering कॉलेज में एंट्रेंस एंट्री ले सकता है और उसके बाद भी बहुत सारे इंडस्ट्री और इसको जॉब करने का जो Scope है जिसके बारे में हम लोग अभी डिस्कस करेंगे, ये सब जगह में एज ए करियर ज्वाइन कर सकता है as a mining engineer join कर सकता है। चलिए देख लेते हैं अपॉर्चुनिटीज़ क्या क्या अवेलेबल है। Mining engineering either diploma या ग्रेजुएट्स कंप्लीट करने के बाद कोई अगर चाहता है कि फर्दर स्टडीज़ करेंगे तो उसके लिए पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री यानी मास्टर डिग्री मास्टर डिग्री के कोर्स है, उसके बाद वो पीएचडी कर सकता है। कोई चाहता है कि नहीं हम इंडस्ट्री में ज्वाइन करेंगे तो उसके लिए कोई भी माइनिंग रिलेटेड इंडस्ट्री हो या अदर इंडस्ट्री जो एक्सप्लोरेशन, प्लानिंग, प्रोडक्शन जो mining engineering को प्रेफर करता है, ये सब इंडस्ट्री में ज्वाइन कर सकता है। अगर किसी को इच्छा हो कि नहीं हम mining इंडस्ट्री में भी नहीं जाएंगे और हायर स्टडीज़ भी नहीं करेंगे, सिंपल कोई एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्शन में जाना है तो उसके लिए भी अगर स्टेट सिविल सर्विस या यूपीएससी एग्ज़ाम या कोई भी एग्ज़ाम जहाँ पे मिनिमम रिक्वायर्ड क्राइटेरिया है कि ग्रेजुएशन, तो एक mining engineering degree holder as a graduate वहाँ पे अप्लाई कर सकता है या एज ए उसका करियर चूज कर सकता है। As a graduate graduate level student, graduate person वो अप्लाई कर सकता है अपना इच्छा का अनुसार। अब चल देखते हैं nature of job. Mining engineering pass करने के बाद एक माइनिंग इंजीनियर का क्या क्या किस तरह का, का जॉब करना पड़ता है, चलिए देख लेते हैं। Mining engineering job usually involves planning, exploration, production supervise and lot of outdoor work. Planning, exploration और प्रोडक्शन रिलेटेड जॉब करना पड़ता है। इसमें कि बहुत तरह का ऑब्स्टेकल्स भी फेस करना पड़ता है, जैसे एक्सट्रीम क्लाइमेटिक कंडीशन हो, कोई extra dangerous work condition, environmental pollution, ये सब फेस करना पड़ता है काम का टाइम में। Mining engineers यूजुअली क्या होता है कि एक टेम्पोररी सेटअप, ऑफिस सेटअप करना पड़ता है, अंडरग्राउंड हो या ओपन कास्ट, यहाँ पे कोई परमानेंट टाइप का ऑफिस नहीं रहता है क्योंकि माइनिंग ऑपरेशन थोड़ा सा फ्लेक्सिबल है, चेंज होते रहता है इसका ऑपरेशन प्लेस, यानी जैसा प्रोडक्शन आगे सरफेस माइन हो या अंडरग्राउंड माइन, जैसे प्रोडक्शन एडवांस होते रहता है तो उसका ऑफिस भी टेम्पोररीली शिफ्ट होता जाता है। कुछ कुछ इंजीनियर Mining engineer है जहाँ जो मिनरल प्रोसेसिंग प्लांट हो या R and D department, research and development हो, रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट या लैब और कई प्लानिंग डिपार्टमेंट में अगर पोस्टिंग मिलता है तो थोड़ा रिलैक्स और रूम में बैठ के काम कर सकता है, जहाँ पे थोड़ा वर्किंग कंडीशन अच्छा होता है। अब देख लेते हैं कि job profile of a mining engineer, mining engineering का जॉब प्रोफाइल क्या क्या होता है। Mining mineral explorer, mineral explorer क्या करता है कि आ, कोई भी मिनरल्स मिनरल रिसोर्स जो है उसका availability, quantity and quality estimation करने के लिए जो एक्सप्लोरेशन किया जाता है, तो एक्सप्लोरेशन करने के लिए mineral explorer as a mining engineer recruit किया जाता है मिनरल एक्सप्लोरर का लिए। तो उसमें भी डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन है, जैसा जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया या सी एम पी डी आई, ये लोग क्या करता है कि Mining engineer को रिक्रूट करता है मिनरल एक्सप्लोरर के लिए। हम चलते हैं mining engineering technician. Mining engineering technician क्या होता है, एक टीम वर्क करता है जो माइन, कोई भी माइंस के लिए प्रोडक्शन, प्रिपरेशन, डेवलपमेंट और ऑपरेशन, मेंटेनेंस, उसके लिए एक टीम रहता है और, और टीम का लिए, टीम का अंदर एक Mining engineer रहता है जो टेक्निकल एस्पेक्ट्स देखता है, टेक्निकल डिफरेंट सुपरवाइजरी वर्क और टेक्निकल वर्क देखता है, तो उसमें Mining engineering टेक्नीशियन का ज़रूरत पड़ता है। माइन प्लानर, कोई भी माइंस का एक्टिविटी, प्रोडक्शन, इसको एस्टिमेशन करने के लिए एक माइन प्लानिंग होना चाहिए और माइन प्लानिंग कौन करता है, माइनिंग, Mining engineer करता है। तो कोई mine planner, planner as a mine planner कहीं पे भी कोई भी इंडस्ट्री हो, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो, उसमें ज्वाइन कर सकता है a mining engineer. Manager of a mines, हर एक माइंस के लिए एक मैनेजर होना ज़रूरी है एज पर स्टैट्यूटरी प्रोविजंस। तो कोई भी माइंस का डिफरेंट लेवल पे जैसा हो गया junior manager, second class manager, first class senior manager and above जो सीनियर मैनेजर होता है, तो ये सब डिफरेंट मैनेजरियल पोस्ट के लिए Mining engineer एलिजिबल होता है और उसमें रिक्रूट होता है। आइदर पी एस यू कोई कंपनी हो, पी एस यू जैसे कोल इंडिया से एल एन टी पी सी हो या प्राइवेट कोई कंपनी हो, उसमें मैनेजरियल पोस्ट के लिए Mining engineer एलिजिबल होता है और Mining engineer रिक्रूट करता है।
टेक्निकल कंसल्टेंट, माइनिंग कंसल्टेंट्स कुछ कंपनी है जो लोग कंसल्टेंसी के लिए mining engineering को रिक्रूट करता है, इधर डिप्लोमा और ग्रेजुएट लेवल इंजीनियर्स को रिक्रूट करता है कंसल्टेंसी के लिए। रिसर्च इंजीनियर, रिसर्च इंजीनियर क्या करता है, डिफरेंट रिसर्च वर्क कंडक्ट करने के लिए, जैसे quality, quantity and value of minerals, इसको एक्सट्रैक्शन प्रोसीड्योर, प्रोसीड्योर को रिव्यू करना या कहीं क्वालिटी इम्प्रूवमेंट करना, कोई माइंस एरिया और माइंस में प्रॉब्लम, प्रॉब्लम आया तो प्रॉब्लम को सॉल्व करना, उसको सॉल्यूशन देना या प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई, कोई नया प्रॉब्लम आया तो उसको आइडेंटिफाई के उसको सॉल्यूशन देना, ये सब कम करने के लिए रिसर्च इंजीनियर रिक्रूट किया जाता है। जैसा हो गया हमारा सिम्फार, सेंट्रल इंस्टीट्यूट सिम्फार हो गया, central institute of fuel research. तो उसमें आ, क्या होता है कि research engineer as a junior scientist हो या प्रोजेक्ट असिस्टेंट हो तो उसमें रिसर्च इंजीनियर रिक्रूट करता है। ड्रिलिंग इंजीनियर, जहाँ पे these people are responsible for determining cost, planning and excavation processes and developments, uh, supervising the drilling operations. Drilling operation supervising करने के लिए कोई भी माइनिंग एरिया में ड्रिलिंग इंजीनियर का ज़रूरत पड़ता है। वो माइनिंग बैकग्राउंड का हो सकता है, अलग अलग सिविल इंजीनियरिंग बैकग्राउंड भी हो सकते हैं, लेकिन mining engineer also eligible for drilling engineering. Mineral processing engineer, mineral processing engineering, mineral processing कोई भी प्रोसेसिंग प्लांट में, कोई भी प्रोसेसिंग प्लांट में और और से मिनरल को एक्सट्रैक्ट करने के लिए या मेटल नॉन मेटल मटेरियल्स को सेग्रीगेट करने के लिए जो प्रोसेसिंग प्लांट होता है उसमें मिनरल प्रोसेसिंग इंजीनियर रिक्रूट किया जाता है, जिसका बैकग्राउंड होता है mining engineer. Mining engineering degree holder या diploma holder different mineral processing plant हो और ऐसे ऑर्गेनाइजेशन जो मिनरल प्रोसेसिंग करता है उसमें रिक्रूट किया जाता है Mining engineering को। कॉमन प्रोफाइल क्या क्या ये देख लेते हैं। डिफरेंट जॉब प्रोफाइल्स कैसे होता है, जैसे डिप्लोमा होल्डर कोई भी Mining engineering डिप्लोमा होल्डर वालों, non officer non officer staff जैसे ओवरमैन, माइनिंग सदर, माइनिंग मेट और माइनिंग फोरमैन का डिफरेंट Vacancy निकलता है। कोल इंडिया का डिफरेंट सब्सिडरी हो या एनटीपीसी हो या अलग पीएसयू हो, जो पीएसयू का डिफरेंट सब्सिडरी हो वो अलग अलग करके माइनिंग सदर, ओवरमैन, माइनिंग मेट या माइनिंग फोरमैन को पोस्ट निकलता है, उसमें ज्वाइन कर सकता है और करियर अपॉर्चुनिटी को चूज कर सकता है।
ऑफिसर ग्रेड ऑफिसर ग्रेड का हो सकता है प्लांट सुपरवाइजर, कहीं mine supervisor, plant manager, assistant mining engineer, chief mining engineer, general manager, even director तक बन सकता है कोई भी एक mining engineer degree holder. After कुछ एग्ज़ाम जैसे first class exam minimum criteria रहता है, वो सब पास करने के बाद डायरेक्टर तक बन सकता है माइनिंग कोई भी एक Mining engineer. अब देख लेते हैं कि क्या क्या कौन सा कौन सा इंडस्ट्री है जो Mining engineering को रिक्रूट करता है, माइनिंग इंजीनियर को रिक्रूट करता है। ये देख लेते हैं कहाँ का ऑप्शन है, अपॉर्चुनिटीज है, Scope है। गवर्नमेंट ओन्ड कुछ प्लेस है जैसे mining department of the centre, जैसे मिनिस्ट्री ऑफ माइंस, यहाँ पे भी डिफरेंट पोस्ट के लिए गजेटेड हो नॉन गजेटेड हो Mining engineer को रिक्रूट किया जाता है। मिनिस्ट्री ऑफ लेबर के अंडर जो director general of mine safety D G M S है, उसमें भी डिफरेंट पोस्ट के लिए Mining engineering को Mining इंजीनियर को रिक्रूट किया जाता है। State mining department of the states, different states का different mining department, minerals department जो है, एनर्जी डिपार्टमेंट, उसमें भी Mining इंजीनियर को रिक्रूट किया जाता है। जैसा हो गया माइनिंग ऑफिसर्स या मिनरल्स डिपार्टमेंट में डिफरेंट अलग अलग पोस्ट दे के स्टेट स्टेट में भी अलग अलग स्टेट में डिफरेंट पोस्ट दे के Mining इंजीनियर को रिक्रूट किया जाता है। अब चलिए देख लेते हैं central government PSU public sector undertaking unit जो है उसमें उस वो, उसमें बहुत ह्यूज अमाउंट में Mining इंजीनियरिंग को रिक्रूट किया जाता है। जैसे geological survey of India GSI, archaeological survey survey archaeological department, oil India limited, ONGC, coal India limited, SAIL, NTPC, NMDC, Hindustan copper, NALCO, Hindustan zinc, ये सब सेंट्रल पीएसयू रिक्रूट करता है। कैसे? Either GATE through, GATE exam, mining के ऊपर जो गेट एग्जाम होता है, गेट एग्जाम के थ्रू से रिक्रूट किया जाता है, या डिपार्टमेंटल एग्जाम भी कभी-कभी कंडक्ट करके Mining इंजीनियर को रिक्रूट रिक्रूट किया जाता है। ये सब पीएसयू में बहुत हाई पैकेज सैलरी देता है, तो ज़्यादातर Mining engineering स्टूडेंट कोशिश करते हैं कि इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट पीएसयू में हो जाए तो अच्छा है। इसमें जॉब अपॉर्चुनिटीज, करियर ग्रोथ भी बहुत अच्छा है और सैलरी भी बहुत ज़्यादा देता है और अगर और और भी बेनिफिट देता है, बहुत सारे बेनिफिट एडिशनली दिया जाता है जो एक Mining engineering के फ्यूचर के लिए बहुत अच्छा है। कोई भी पर्सन के लिए as a profession as a profession central PSU बहुत अच्छा है। अब आ, कोई कोई स्टेट गवर्नमेंट पीएसयू कुछ है जैसा OMDC, Orissa mineral development corporation, GMDC, Gujarat mineral development corporation और West Bengal mineral development corporation हो, या कोई भी स्टेट का स्टेट मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन जो स्टेट पीएसयू है, उसमें भी डिफरेंट पोस्ट के लिए Mining engineering को रिक्रूट किया जाता है और इसमें भी बहुत सारे बेनिफिट दिया जाता है, सैलरी भी बहुत अच्छा है।
अब आते हैं different private sectors, private firms जो mining engineering को रिक्रूट करता है। इसमें भी पैसा या सैलरी बहुत अच्छा देता है, फैसिलिटीज़ भी बहुत अच्छा है। जैसा फेमस और कुछ बड़ा बड़ा प्राइवेट सेक्टर प्राइवेट कंपनी या सेक्टर है, जैसा हो गया Tata steel, Vedanta, Adani, Jindal steel, Reliance, Caterpillar, Sandvik, JMS, TIPL, McKinsey company, Kudremukh limited, ये सब अच्छा अच्छा प्राइवेट कंपनी है जो डिप्लोमा एंड डिग्री दोनों को रिक्रूट करता है डिफरेंट जॉब प्रोफाइल के लिए और सैलरी भी अच्छा देता है। हम चलिए देख लेते हैं कि जिसको अगर इंडस्ट्री में उतना इंटरेस्ट नहीं है, रिसर्च डेवलपमेंट और हायर स्टडीज़ में जिसका इच्छा है, तो इसके लिए भी mining engineering के लिए अच्छा Scope है, अपॉर्चुनिटीज़ है। कोई अगर मान लीजिए बीटेक डिप्लोमा कंप्लीट किया, उसको अगर और भी पढ़ाई करना है तो लेटरल एंट्री हो के लेटरल एंट्री जैसे जेक्सपो एग्ज़ाम दे के जेक्सपो एग्ज़ाम दे के क्या कर क्या करता है, जिलेट जैसे जेक्सपो फर्स्ट ईयर एंट्री दे के बुकलेट या बुकलेट एग्ज़ाम दे के वो क्या कर सकता है, डिग्री कोर्स में वो एंट्री ले सकता है और उसके बाद वो जिलेट या बुकलेट दे के वो डिग्री कोर्स में एंट्री ले सकता है सेकेंड ईयर में और उसके बाद डिग्री कंप्लीट कर सकता है। डिग्री कंप्लीट करने के बाद अगर किसी का इच्छा हुआ कि नहीं मास्टर डिग्री करेंगे तो वो मास्टर डिग्री एम एस हो, एम ई हो और एम टेक हो, उसके लिए अगर इंडियन कोई अच्छा यूनिवर्सिटी जैसे आई I T में, आई I T से अगर मास्टर डिग्री करना है तो गेट थ्रू, गेट एग्ज़ाम का थ्रू गेट एग्ज़ाम दे सकता है और वहाँ से स्कॉलरशिप भी, स्टाइपेंड भी मिल जाता है और अच्छा कॉलेज से मास्टर डिग्री भी हो जाता है। कहीं बाहर से अगर एम एस करना है तो एम एस के लिए जी आर ई एग्ज़ाम दिया जाता है और एक स्कॉलरशिप भी अच्छा मिल जाता है अगर जी आर ई स्कोरिंग अच्छा हुआ तो। मास्टर डिग्री और पीएचडी के बाद अगर कोई सोचता है कि नहीं कोई कहीं पे इंस्ट्रक्टर और लेक्चरर का पोस्ट किसी को अच्छा लगे, उसमें अगर ज्वाइन करना चाहता है तो इसके लिए भी बहुत सारे टेक्निकल एजुकेशन और इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूशन है जो मिनिमम मास्टर डिग्री या पीएचडी वालों को रिक्रूट करता है। आफ्टर पीएचडी कंप्लीट करने के बाद या एमटेक कंप्लीट करने के बाद अगर कोई रिसर्च एंड डेवलपमेंट में जाना चाहता है तो बहुत सारे सेक्टर ऐसा है कि जो पीएचडी होल्डर और मास्टर डिग्री होल्डर को R and D research and development के लिए रिक्रूट करता है mining engineering को, तो उसमें भी जा सकते हैं। अगर पीएचडी कंप्लीट करने के बाद कोई यूनिवर्सिटी में अगर कोई चाहता है कि एज ए लेक्चरर और प्रोफेसर एज ए टीचर ज्वाइन करेंगे तो ज्वाइन कर सकता है पीएचडी कंप्लीट करने के बाद कोई भी यूनिवर्सिटी में। तो इसके लिए भी job opportunities mining engineer के लिए बहुत अच्छा है। तो ये आप लोग देखें कि कितना सारे अपॉर्चुनिटीज़ और Scope है mining engineering कंप्लीट करने के बाद आइदर डिप्लोमा या डिग्री।
तो फ्रेंड्स अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thanks for watching this.